हलो दोस्तों गैसाब लोग मेरा नाम है रजाखान आप देखे रहें टेक बॉक्स दोस्तों थमनेल पढ़ चुके होंगे कि पुराने फोन को किस तरह फास्ट करें क्योंकि कोई भी फोन हम लोग खरीते हैं और एक साल चलने के बाद दोस्तों यह स्लो होने लगता आप लोग दोस्तों आप है किसी आप के जरिया अगर आपका दोस्तों फोनement कोने लगा तो जतने वी smartphone फोन कंपनी फोफ को दोस्तों पर्चेस करें लेंगे और मोवैल में डाल देंगा 2GB RAM देंगे 10GB RAM है लेकर फास चल रहा है तो इस तरह का नहीं हो सकता दोस्तों सारा डिपेंड होता है उनके जो भी रैम डाला जा रहा है कि वो इम्योंसी डाला जा क्योंकि दोस्तों ये आपके Gmail के account और Facebook account को दोस्तों ये इसका data को दोस्तों leak कर रहा है मतलब बहुत ही जादा इसको optimize कर दिया गया है कि इसमें malware डाला गया है और जिसके वज़ा से ये होता है तो इस तरह का app को आप नहीं use करिए तो बेतर है जो आपका default cleaning वगरा दिया गया है mobile में दोस्तों वही use करिए इसके लावा हट के इसमें कुछ भी use मत करिए अब आप मैं बताओंगे दोस्तों आपको किस तरह आप इसको clean कर सकते हैं तो पहले आप जाईए अपने setting में दोस्तों क्योंकि एक ही trick बताओंगे दोस्तों वह trick आप यूज करिए आपका definitely आपका जो भी mobile है दोस्तों वह fast हो जाएगा क्योंकि आप एक चीज को दोस्तों आपके जो एक चीज के वज़ा से बिगड़ता है क्योंकि हम लोग downloading surfing वगारा निट चलाते हैं बहुत सारा चीज करते हैं तो जो भी चीज करते हैं दोस्तों तो वह एक front end होता है आप अगर language अगर समझते होंगे तो एक front end एक back end होता है front end जो आपको दिख रहा है दोस्तों और back end में भी उसका कुछ काम चलता है लेकिन वो दिखता नहीं है वो storage में जमा होने लगता है और जब यह बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है तो आप देख सो करेंगे Samsung जैसे mobile पे दोस्तों मैं किसी का brand का नाम नहीं लूँगा लेकिन Samsung में यह problem बहुत ही ज़्यादा है वहाँ पर आपको show करेगा कि 8GB memory खाली है उसका memory जो है 8GB या 10GB खाली है लेकिन उसके बाद भी दोस्तों वो यह बोल देता है कि storage नहीं है एक app 10MB का 12MB का 15MB का download नहीं होता तो वो क्यों नहीं हो रहा है वो बहुता रहा हूं दोस्तों तो आपका क्या होता है कि कुछ भी जो back end होता है वो एक cash होता है cookies होता है cash और cookies दोस्तों यह दोनों को हम अगर clear नहीं कर रहे तो उसके वज़ात है हमारा phone hang होता है बहुत ज़्यादा परिशानी होती है चलाने वागरा में तो वो cash वागरा को आप किस तरह clean करेंगे वो सारे mobile में मिलता है Redmi, Realme जितने भी phone है सब में आपको मिलेगा और setting वागरा भी बहुत अराम से होगा तो चलिए बताते है तो आपको क्या करना है आपको जाना है दोस्तों setting में setting में जाने के बाद दोस्तों आप setting म चल जाए है setting में पहले आप खोजिए कि वो कहां पर मिल रहा है आपके screenshot के जरी भी दिखा रहा हूं दोस्तों कि आप खोजिए पहले अगर आपको मिलेगा दोस्तों वहाँ पर storage तो बहुत है अच्छी बात है अगर बाहर में मिल गया है अगर storage बाहर में नहीं मिल रहा है कोई दिक्ट की बात नहीं है दोस्तो आप सीधा सीधी कहीं मच जाईए है मूवाइल के अब आब ऑट में जाईए दोस्तो अब आब ओट फोन में आपको दिखता होगा about phone में click करें वहाँ पर पूरा storage आपको दिखाएगा कि आपके storage कितनी है क्या है नहीं है सब कुछ दिखाएगा कितना खाली है कितना भरती है कौन-कौन सा use हुआ है दोस्तों वहाँ पर देखें वहाँ पर देखें app and data वहाँ पर picture and video audio music सब कुछ दिखाएगा नीचे में देखें cash data यह cash data देखें 600 MB दोस्तों लेकिन यह 600 MB जो होता है ना बहुत ज्यादा infected होता है आपके mobile के लिए तो यह 600 MB को दोस्तों के उपर दोस्तों यह cash data जो लिखावा है उसके उपर आप क्लिक करिए वहाँ पर clean का दिखाएगा clean पर मार के mobile को पांच मिनट के लिए छोड़ दीजिए दो मिनट के लिए चोड़ दीजिए उसका फिर बैक आईए और फिर जाईए दोस्तों storage में जाने के बाद दोस्तों वहाँ से फिर आप दोस्तों cash data को आप देखिए कि वह cash data default जो भी दिया हुआ है दोस्तों वहाँ पर आप जाईए RAM वागेरा management वागेरा को आप clean करिए उसके बाद जो इसका default दिया हुआ है security वागेरा या फिर जो भी है जैसे Redmi का जो भी mobile use करते है दोस्तों तो उसका खुद का अपना एक default दिया रहता है दोस्तों boosting का तो वहाँ अपना booster वागेरा चला सकते हैं इसकी वाज़र से आप clean कर सकते हैं Samsung वागेरा में भी यह चीज़ देता है दोस्तों तो वहाँ से भी आप जाके कर सकते हैं और दूसरे भी app है जो है दोस्तों उसमें भी आप जाके कर सकते हैं तो इस तरह से आप अपने mobile को first कर सकते हैं ना के दोस्तों बूश्टर क्लीन मास्टर ये वो तिगडम लगा के आप साग कर तो देंगे लेकिन दोस्तों आपको परिशानी बहुत जादा होगी तो इस से बचिए इस तरह के चीजों से बचिए जैसे रेटमी का मोबल में दोस्तों आपको दिखता होगा कि सीजरीटी करके ह तो देखे सीजरीटी में जाएंगे तो वहां बहुत सारी चीज आपको मिलेगी वहां पर जैसे आपको दोस्तों वहां पर देखे आफ्टीमाइज करके दिखा रहा है आफ्टीमाइज वहां पर नीचे में क्लीनिंग का दिखा रहा है तो इस तरह से आप अपने वागरा मिलता है मैं रेडमी चलाता हूं तो मैं रेडमी के मदद से आपको दिखा दे रहा हूं यह चीज सारा मोबाइल अभी आपको दे रहा है क्लीन करने के लिए लेकिन दोस्तों आप इंड एक्स्टर्णल कोई भी क्लीन मास्टर वागरा या इस तरह के जितना भी एप प्लेश्टोर में मौजूद है वो चीज़ को यूज मत करें क्योंकि वह आपके डेटा को लिक कर सकता है आपके मोबाइल को हैक होने से नहीं रोख पाएगा दोस्तों और आपका डेटा इधर उदर जाएगा फोटो वगरा प्रसनल इंफॉरमेशन बहुत सारी चीज आप अब वीडियो हम आपको देते रहेंगे चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइब